नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम सिखेंगे कि कैसे सीडी को बन किया जाता है और उसमें सीडी में कैसे डाटा को कोपी किया जाता है उसके बारे में आपका वीडियो होगा चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले My Computer पे हम डगल कलिक करेंगे और जो अमारे सामने इसको बड़ा कर लेंगे स्क्रेन को देखिए यह उमारे सामने डीवीडी जो दिख़रा है डीवीडी ड्राइव यह देखिए इसमें सीडी डिलावा है यह डीवीडी डॉटर है और इसमें CD डिलावा, इसमें 702 MB की CD की साइज होती है टोटल तो हम इस 702 MB की साइज की CD के अंदर डाटा कोपी करेंगे तो हमारा जो डाटा पढ़ा है वो डाउनलोड के अंदर पढ़ा है मैं आपको CD की टोटल साइज भी दिखाऊंगा यह देखिए डाउनलोड के अंदर जो हमारी दो वीडियो फाइल जो पढ़ी है वीडियो 1 और वीडियो 2 दोनों की साइज देख लेते हैं सेलेक्ट करेंगे माउस के दवारा और राइट कलिक करके प्रॉपरटी इसके अंदर जाएंगे ये देखिए इनके साइज जो टोटल है वो 40.5 MB है टोटल और हमारी जो CD के अंदर जो साइज है वो 702 MB है तो बहुत ही कम डाटा है CD के according ये तो इसको close करेंगे ये Ultra ISO Burning एक software है इसको Google से डाउनलोड कर सकते हैं Continue to Try, Trial version है ये तो इसके बाद हम MyDisc PC को कोलेंगे जहां पर फाइल पढ़िए डाउनलोड के अंदर उसको खोलेंगे, select करेंगे और drag and drop करेंगे इसको यहां इससे उठाके यहां copy कर देंगे अभी टूल के अंदर जाएंगे बंड, CD, DVD, image पर क्लिक करेंगे इसका shortcut F7 भी है और हमें बाकी किसी भी option को नहीं छेड़ना है यह writing speed को भी नहीं बढ़ाना है ना verify करना है आप सीधा बंड पे क्लिक किजिए बंड पे जैसे क्लिक करेंगे कुछ समय लगेगा इसमें यह हमारे DVD के data की speed पे depend है writer की quality पे depend है writer कितना नया है, पुराना है अल्मॉस्ट कोपी हो चुका है यह देखिए, burning successfully हमारी cd राइटर से बहार आ चुकी है इसको वापस डालेंगे writer के अंदर इसको cancel करेंगे, save नहीं करना है हमें इसको this piece यह open करेंगे यह देखिए cd वापस डाली है मैंने डिवीड राइटर में अभी कुछ नहीं आ रखा यह देखिए, dvd वापस cd copy जो की थी डाटा वो दिखा रहा है इसमें right clicker के properties में आपको दिखा रहा हूँ use space 40.5 MB तो यह देखिए, इसको open करेंगे यह देखिए, हमारे दोनों वीडियो इसके अंदर है